हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Divya helping guide. So कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, जहाँ कहीं भी होंगे आपकी pregnancy भी हेल्दी चल रही होगी और आप भी काफ़ी हेल्दी होगे। तो जैसे ही महिला की pregnancy कंसीव होती है तो महिला के मन में बहुत सारे सवाल चलने लगते हैं, खासकर जब आपकी pregnancy फर्स्ट पहली है, ठीक है। जब पहली pregnancy होती है तो कई बार महिला के मन में आ, बहुत सारे जो हैं सवाल चलते हैं और सिर्फ महिला के मन में ही नहीं चलते हैं बल्कि उनके पूरे परिवार में ये सवाल चलते रहते हैं कि आखिर हमारे घर में जो छोटा सा बच्चा आने वाला है, नन्ना मुन्ना मेहमान आने वाला है, वो लड़का है या लड़की। और जब देखिए पहली pregnancy होती है, वैसे तो पहली pregnancy जब होती है तो लड़का हो या लड़की हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन फिर भी मन में एक ये क्वेश्चन आ ही जाता है, कहीं ना कहीं मन में ये सोच बैठ ही जाती है कि होने वाला बच्चा जो है वो लड़का है या लड़की। क्योंकि जब फर्स्ट pregnancy होती है जब भी महिला की, तो महिला को बहुत सारे ख्वाब मिलने लगते हैं, बहुत सारे सपने देखती हैं कि हम अपने बच्चे के लिए ये करेंगे या वो करेंगे, नाम सोचने लगते हैं। क्योंकि पहली pregnancy में बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट होती है, बच्चे का वेट होता है कि जल्दी से नौ महीने कंप्लीट हो और जल्दी से हमारा बेबी जो है हमारे पास आ जाए, ठीक है। तो बहुत सारे उसके लिए सपने देखे जाते हैं, नाम चूज़ किए जाते हैं, फैमिली में सब मिलके चूज़ करते हैं कि हम लड़का होगा तो ये नाम रखेंगे, लड़की होगी तो ये नाम रखेंगे। तो इस चीज़ को लेके काफ़ी ज़्यादा मतलब सवाल चलते रहते हैं महिला के मन में भी और परिवार वालों के मन में भी। तो आप कैसे बिना अल्ट्रासाउंड के कैसे आप पता करें, तो आज की वीडियो में मैं इसी बारे में बताने वाली हूँ। देखिए आजकल जो अल्ट्रासाउंड है वो इंडिया में बैन है, अल्ट्रासाउंड बिल्कुल भी अलाउड नहीं है जिससे कि आप पता कर सकते हैं, क्योंकि अल्ट्रासाउंड के थ्रू ही आप पता कर सकते हैं। लेकिन बिना अल्ट्रासाउंड के कै, आप कैसे पता लगाएं, कैसे आप अनुमान लगा लें, गेस्ट कर सकें कि हमारा होने वाला बेबी जो है लड़का है या लड़की है। तो आज की वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे लक्षण बताऊंगी जो कि मेरे खुद के भी लक्षण हैं, जो मेरे बेबी बॉय के टाइम पे जो लक्षण थे वो आप लोग के साथ शेयर करूंगी। लेकिन आ, मैं इतना कहना चाहती हूँ कि मैं जो लक्षण शेयर कर रही हूँ वो मेरे साथ हुए थे, ठीक है। लेकिन ये बिल्कुल भी नहीं कहूँगी, हो सकता है कि आपके साथ हों या ना हो, मैच हो, मैच हो भी रहे हों तो हो सकता है उल्टा हो, ठीक है। क्योंकि आ, मेरे पास जो कुछ महिलाओं के कमेंट आए थे वो आप लोग के साथ शेयर करूँगी, मैं स्क्रीन पे दे दूँगी तो आप ज़रूर देखिएगा। कुछ कमेंट आए थे उसमें महिलाओं ने बताया है कि मैम आपके जो लक्षण थे वो सेम मेरे साथ थे और मुझे बेबी बॉय हुआ है। कुछ महिलाओं ने मुझे कमेंट करके बोला है कि मुझे गर्ल्स हुई है, ये लक्षण थे। तो इसलिए मैं आपको ये नहीं कहूँगी कि आप हंड्रेड वन परसेंट पर इस पर विश्वास करें, ठीक है। क्योंकि देखिए पांचों उंगली एक बराबर कभी भी नहीं होती है, ठीक है। इसलिए हार्मोन्स सबके एक जैसे नहीं होते हैं, एक जैसी बॉडी नहीं होती है, सबकी अलग-अलग बॉडी होती है, अलग-अलग हार्मोन्स होते हैं। तो जो मेरे साथ सिम्टम्स थे ज़रूरी नहीं कि वो आपके साथ बिल्कुल सही बैठें, ठीक है। तो वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ इतना है कि आप लोग आ, को जागरूक करना, आप लोग को सही जान इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना।
और आ, मतलब जो मेरे खुद के एक्सपीरियंस है वो आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ, आप लोग को सिर्फ आप लोग की जो जिज्ञासा है उसको कम करने के लिए, ठीक है। तो चलिए बात कर लेते हैं आखिर वो कौन-कौन से जो लक्षण हैं जो कि मेरे खुद के साथ थे। देखिए, सबसे पहला जो लक्षण है वो यही है कि मुझे जब मेरा बेबी बॉय होने वाला था तो उस, उस समय मुझे ना बहुत कम वोमिटिंग होती थी। मतलब ये यूँ समझ लीजिए कि एक आधी बार हुआ होगा फर्स्ट में, ठीक है। और मुझे बेटी के टाइम पे बहुत ज़्यादा वोमिटिंग होती थी, इतनी ज़्यादा होती थी कि तीन महीने तक लगातार मुझे खाना पीना मुश्किल हो गया था। मैं यहाँ तक कि पानी पीती थी, कुछ भी पीती थी, मैं खा नहीं पाती थी, मुझे गोलियों का सहारा लेना पड़ा था, मतलब डॉक्टर को दिखाना पड़ा था। इत-, इतनी ज़्यादा हद से ज़्यादा उल्टियाँ हो रही थी मुझे लड़की के टाइम पे, बट लड़के के टाइम पे बिल्कुल भी नहीं हुई। तो यहीं पे मैंने ये चीज़ को नोट कर लिया था। मैंने ये सोचा था कि मुझे दोनों बेटी हुई थी मेरी शुरू में, तो दोनों बेटी के टाइम मुझे इतनी ज़्यादा उल्टियाँ हुई थी, बहुत ज़्यादा उल्टियाँ हुई थी। और जब मेरा बेटा होने वाला था तो मुझे बिल्कुल भी वोमिटिंग नहीं हुई थी, मतलब बिल्कुल भी उल्टियाँ नहीं हुई थी, आराम से खा पी रही थी और मुझे कोई भी टैबलेट का सहारा नहीं लेना पड़ा था, ठीक है। तो ये लक्षण जो है हंड्रेड वन परसेंट मेरे साथ बिल्कुल ठीक बैठा था, ठीक है। आप लोग में से कितने लोगों के साथ ये वाला जो लक्षण है वोमिटिंग वाला वो सही बैठा है, मतलब वोमिटिंग कम हो रही है तो बेबी बॉय होगा और वोमिटिंग ज़्यादा हो रही है तो गर्ल्स होगी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं स्किन का ग्लो की। तो मेरे साथ ये हुआ था, मेरी बेटी के टाइम पे ना बहुत ज़्यादा मुझे मेरी स्किन जो है वो ग्लो हो रही थी, मतलब बहुत ज़्यादा चेहरा खिल गया था, ठीक है, अच्छी खासी तगड़ी भी हो रही थी, ठीक है। और बेटे के टाइम पे मेरी स्किन जो है बिल्कुल आ, मतलब झाइयाँ सी आ गई थी चेहरे पे और स्किन का जो रंगत है बिल्कुल डल हो गई थी बहुत ज़्यादा, ठीक है। और बालों बाल जो हैं वो भी बहुत ज़्यादा गिरने लगे थे। तो मेरे साथ कुछ उल्टा ही हो रहा था। कुछ महिलाओं के संग ऐसा होता है, कुछ महिलाएं बताती हैं कि मैम बेटी के टाइम पे जो है उनका ग्लो छिन जाता है और बेटे के टाइम पे अच्छा खासा ग्लो आ जाता है। बट मेरे साथ कुछ उल्टा ही हो रहा था कि मेरे साथ क्या हो रहा था कि बेटी के टाइम पे अच्छा खासा ग्लो आ जा रहा था और बेटे के टाइम पे जो है ग्लो मेरा छिन जा गया, मतलब एकदम चेहरा जो है मुरझा गया था। और बेटे के टाइम पे ना मेरी आ, मतलब मैं इतनी मोटी भी नहीं थी, मतलब वज़न जो था मतलब बहुत कम था मतलब। और बेटी के टाइम पे जो है मैं एकदम से हाथ पैर अच्छे से फूल से गए थे, मतलब ये समझ लीजिए कि अच्छी खासी तगड़ी थी बेटी के टाइम पे। तो ये था मेरा मेरे साथ सिम्टम। और सबसे मेन जो सिम्टम्स था वो बेटे के टाइम पे क्या होता था, मेरे जो पैर की जो नस होती थी बहुत ज़्यादा चढ़ती थी। यूँ समझ लीजिए कि मैं रात में बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती थी। जब भी मैं लेटती थी ना तो पैरों की नस बहुत ज़्यादा, सबसे ज़्यादा राइट पैर की मेरी जो है नस चढ़ती थी। काफ़ी महिलाएं ये भी पूछती हैं कि कौन से पैर की, तो मेरे तो राइट पैर की जो है नस बहुत ज़्यादा चढ़ती थी बेटे के टाइम पे। बट बेटियों के टाइम पे ऐसा कोई दिक्कत नहीं हुई थी मुझे, लेकिन बेटे के टाइम पे मुझे ये बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई थी नस चढ़ने की। अब आप लोग में से भी कई लोग महिलाएं जो हैं मेरे को बोलती हैं मैम हमारी बहुत नस चढ़ती है, बट क्या जो मेरे साथ सिम्टम्स है, मैं ये बिल्कुल भी नहीं कहूँगी कि आप लोग के साथ सही बैठता है या नहीं बैठता है, क्योंकि ये मैं सिर्फ अपना एक्सपीरियंस आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ, मतलब अपने सिम्टम्स बता रही हूँ। अब आप लोग भी अपने अपने बताइएगा कमेंट करके आप लोगों के साथ कौन-कौन से सिम्टम्स जो हैं वो सही बैठते हैं। क्योंकि देखिए जब भी महिला का जिसका जैसे एक लड़की होती है तो उनके मन में ये चीज़ चलती है कि मेरा एक जो है लड़का हो जाए तो मेरी फैमिली कंप्लीट हो जाए। और जिसकी लड़की होती है आ, मतलब जिसका लड़का होता है उनको ये लगता है कि मेरी एक लड़की हो जाए तो मेरी फैमिली कंप्लीट हो जाए। काफ़ी महिलाएं हैं जो मुझे कमेंट करके बोलती हैं मैम हमारे लिए दुआ करना, हमारा जो है हमारी फैमिली कंप्लीट हो जाए। तो बस उनके मन में ये सब चीज़ें क्वेश्चन चलते रहते हैं। काफ़ी लोग मेरे को ये भी शेयर करते हैं कि मैम हमारे ये वाले ये ये सिम्टम्स हैं। तो मेरे संग जो मैं अपने सिम्टम्स शेयर कर रही हूँ, दो तीन महिलाओं ने मुझे ये भी बोला मैम आप अपने बारे में पहले मुझे हमें बताइए कि मतलब आप लोग आपके जो बेबी के टाइम पे क्या-क्या सिम्टम्स थे, आप बताइएगा, हमारे साथ ज़रूर शेयर करिए। हालांकि मैंने इससे पहले भी कई वीडियो में मैंने अपने सिम्टम्स जो हैं वो शेयर किए थे और इस वीडियो में मैं और आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ कि मेरे क्या-क्या सिम्टम्स थे। तो जो मेन मेन इंपॉर्टेंट सिम्टम्स थे जो मैंने नोट किए थे अपने बेबी बॉय के टाइम पे, वो आप लोग के साथ मैंने शेयर कर रहे हैं, ठीक है। और जो आ, बोलते हैं काफ़ी लोग ये बोलते हैं, अब मैं जो कुछ सिम्टम्स हैं और लोगों के जो हैं वो शेयर कर रही हूँ। काफ़ी लोग बोलते हैं कि पैरों में बहुत ज़्यादा ग्रोथ होती है, बालों की ग्रोथ बढ़ जाती है तो ऐसा माना जाता है कि लड़का होता है। और ये भी माना जाता है कि अगर बाल बहुत ज़्यादा गिर रहे हैं तो लड़का होता है, हाथ पैर रूखे हो रहे हैं, ठंडे हो रहे हैं तो भी लड़का होता है। अब ये और लोगों के सिम्टम्स मैं बता रही हूँ, आप लोग बताइएगा कि आप लोग के साथ ये सिम्टम्स होते हैं या नहीं होते हैं। तो मैंने ये कुछ सिम्टम्स आप लोग के साथ शेयर करे हैं, इससे सिर्फ सिर्फ आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, मतलब अनुमान लगा सकते हैं। मैं ये बिल्कुल भी नहीं कहूँगी आपसे कि आप इसको हंड्रेड परसेंट वन परसेंट आप विश्वास करिए, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि सबके साथ सेम बैठें, क्यों किसी की लड़की भी हो सकती है और किसी का लड़का भी हो सकता है। और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर करना और सब्सक्राइब भी कर लेना। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलती हूँ नेक्स्ट टाइम।